हेलो एवरीवन, मैं हूँ सचिन और आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और जैसा कि हम लोग देख रहे हैं 13.1 का क्वेश्चंस और आज हम लोग देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो सबसे पहले समझ लेते कि क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है हम लोगों से। देखिए, क्वेश्चन नंबर टू का कहना है the length breadth height of a room is five metre, four metre and three metre three metre respectively. ठीक है, मतलब कि एक रूम है उसका लेंथ, ब्रेथ और हाइट दिया गया है। अब यहाँ पे फिर बोला गया है find the cost of white washing. घर में क्या करवाना है, चूना करवाना है। ठीक है, the wall of the room and the ceiling. अब जो चूना होगा, अब जाहिर सा बात है कि फ्लोर ऑफ द रूम में तो हम लोग चूना नहीं करवाएँगे ना, व्हाइट वॉशिंग नहीं करवाएँगे। तो ये आपका फ्लोर ऑफ द रूम है, इसको तो नहीं लेना है। हम लोगों को क्या लेना है, ये जो फोर वॉल है ऑफ द रूम, मतलब ये चार साइड जो हो गया ये लेना है हम लोग को। फ्रंट साइड लेना है, बैक साइड लेना है, लेफ्ट साइड लेना है और राइट साइड लेना है और साथ ही साथ टॉप का साइड लेना है, क्योंकि सीलिंग मतलब क्या होता है, टॉप होता है। और यहाँ पे देखिए द रेट कहा गया, white washing wall and the ceiling, यहाँ पे रेट दिया गया व्हाइट वॉशिंग का पर मीटर का चार्जेस है सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है, सात रुपया पचास पैसा पर स्क्वायर मीटर लगता है। तो सिंपल सा बात है, इसका पूरा एरिया निकाल देना है और इस पैसे के साथ उसको मल्टीप्लाई कर देना है। तो इस रूम में जो व्हाइट वॉशिंग होना होने वाला है, जो चूना होने वाला है, उसका कॉस्ट हम लोगों को पता चल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे भी आप लेटरल सरफेस एरिया का जो फॉर्मूला है उसको पुट कर सकते हैं और फिर उसके साथ में आप इस वाला पार्ट को इंक्लूड कर दीजिए, मतलब ये जो टॉप ऑफ द सीलिंग का जो आपका लेंथ आ रहा है उसको आप इंक्लूड कर दीजिए तो भी हो जाएगा, या फिर पूरा समझ के करना चाहते हैं तो इस तरह भी कर लीजिए, फॉर्मूला को भूल जाइए। और सिंपल सा यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये हो गया हाइट, ये हो गया लेंथ और ये हो गया ब्रेथ। तो अब ये चारों साइड चाहिए, मतलब फ्रंट चाहिए हमको, ये फ्रंट वाला साइड चाहिए तो फ्रंट के साथ में बैक वाला भी लेना होगा, दोनों चाहिए। तो देखिए फ्रंट वाला निकालने के लिए, मतलब कि ये जो रेक्टेंगल है इसको निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को हाइट लेना होगा और लेंथ लेना होगा, मतलब कि एल एच में लिख दूं तो कोई दिक्कत नहीं है, और ये आगे का लेना है तो हमको पीछे वाला साइड भी चाहिए, दोनों सेम होता है तो इसी को मैं टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, एक हो गया। दूसरा मेरे को क्या चाहिए भैया, मेरे को ये जो राइट साइड है ये चाहिए, तो और साथ ही साथ इसका जो लेफ्ट वाला पार्ट है ये भी चाहिए, मतलब इसके सीधे सीधे वाला जो फेस है ये भी चाहिए। तो अब इसका एरिया अगर हम लोगों को निकालना है, इसका एरिया अगर हम लोगों को निकालना है तो किसको किसको मल्टीप्लाई करना होगा? एच को बी के साथ मल्टीप्लाई करना होगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्लस क्या करना होगा हम लोगों को? एच को बी के साथ मल्टीप्लाई करना होगा, एच और बी, हाइट इंटू ब्रेथ। और यहाँ पे भी दो फेस है ना, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ टू, ठीक है। अब इसके साथ मेरे को क्या चाहिए भैया, यहाँ पे फ्लोर नहीं चाहिए, यहाँ पे मेरे को सिर्फ सीलिंग चाहिए। तो अब ये सीलिंग का अगर मैं निकालूं तो मेरे को क्या क्या चाहिए, देखिए मेरे को लेंथ चाहिए और मेरे को ब्रेथ चाहिए। तो यहाँ पे प्लस मैं क्या लिख दूंगा, एल बी लिख दूंगा, बात खत्म, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं total, total area to be white washed, ठीक है, इक्वल टू क्या होगा, यही एरिया ना, तो यहाँ मैं लिख देता हूं two L H plus two H B plus L B. अब हम लोग यहाँ पे इसको पुट कर देते हैं इसका वैल्यूज को, ठीक है। यहाँ पे मैं एक चीज बताना भूल गया कि देखिए सबसे पहले तो ये वैल्यूज हम लोगों को लिख लेना चाहिए था कुछ इस प्रकार से, मैं साइड में लिख के दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे लेंथ जो है एल इक्वल टू फाइव दिया गया है और ब्रेथ बी का वैल्यू जो है वो फोर दिया गया है और आपका हाइट का वैल्यू जो है वो थ्री दिया गया है और सभी मीटर में है। तो हम लोग को किसी भी चीज का कन्वर्सेशन का कोई भी जरूरत नहीं था क्योंकि सारा का यूनिट सेम है। तो अब यही वैल्यूज को यहाँ पे पुट कर देना है। देखिए length into height, length into height मतलब यहाँ पे टू को फिर फाइव इंटू ये हो गया लेंथ और हाइट हो गया थ्री प्लस फिर क्या है टू हाइट इंटू ब्रेथ, तो यहाँ पे हाइट क्या है, हाइट है थ्री और इंटू ब्रेथ, ब्रेथ कितना है भैया फोर, इसको भी टू के साथ मल्टीप्लाई करना है, प्लस एल इंटू बी तो वो है फाइव इंटू फोर। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो वैल्यू मिला हमको फाइव थ्री जा फिफ्टीन और टू ये हो जाएगा थर्टी, प्लस यहाँ पे कितना हो जा रहा है देखिए यहाँ पे सिक्स इंटू फोर मतलब ट्वेंटी फोर और उसके बाद फाइव फोर जा ट्वेंटी, ठीक है? और एक चीज, ये सारा का एरिया निकल रहा है तो मतलब जो यूनिट होता है उसका स्क्वायर ही होगा, मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे ऐसे मैं कर दूं और यहाँ पे मैं लिख दूं मीटर स्क्वायर तो चलेगा। अब यहाँ पे मिला मेरे को थर्टी, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी, तो ये सारा को अगर मैं जोड़ दूं तो मेरे को क्या मिलेगा, सेवेंटी फोर मिलेगा। That means जो रूम का पूरा कवर होने वाला एरिया था जिसमें व्हाइट वॉशिंग कराना है वो निकल गया सेवेंटी फोर मीटर स्क्वायर। वो कितना निकल गया, सेवेंटी फोर मीटर स्क्वायर। अब हम लोग सिंपल जैसे पहला वाला क्वेश्चन किए थे ये भी बिल्कुल वैसे ही है, उसमें हम लोग टॉप का पार्ट छोड़ दिए थे, इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, बॉटम मतलब नीचे का पार्ट छोड़ दे रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ direct the cost, C O S T cost of white washing वगैरह पूरा मैं नहीं लिख रहा हूं, मैं सिर्फ लिख रहा हूं कोस्ट ऑफ वन मीटर, मतलब एक मीटर स्क्वायर का कोस्ट अगर पड़ता है सात रुपया पचास पैसा, सात रुपया पचास पैसा, तो जाहिर सा बात है कि cost of seventy four metre square का कितना पड़ेगा भैया, इस सात रुपया पचास पैसे को हम लोगों को गुना कर देना पड़ेगा सेवेंटी फोर के साथ में, और इसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोगों को मिलेगा क्या, हम लोगों को मिलेगा five hundred five fifty five rupees. ये सब में इधर आर एस, आर एस और आर एस में लिख देता हूं। तो I hope कि आप सबको ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा और साथ ही साथ इसका सॉल्यूशन भी आप लोगों के दिमाग में बैठ गया होगा, आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगर समझ गए हो, ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।